हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का हमारे YouTube channel easy to learn by jeeten sir में स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों, मुझे पूरी आशा है कि आप लोग एबीएम की तैयारी बहुत अच्छे से कर लिए होंगे। तो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों, हमने एबीएम के कुछ क्वेश्चंस लेके आए हैं दोस्तों, और इसमें से आप लोगों को कुछ मदद ज़रूर मिलेगी। ठीक है दोस्तों, तो हम समय को वेस्ट न करते हुए हम क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है, which of the following is not a credit risk. इसमें से कौन सा क्रेडिट रिस्क नहीं है? ठीक है दोस्तों, तो पहला इसमें unwillingness of customer to meet the commitment relating to a fundamental relating to a financial transaction with the bank. ठीक है दोस्तों, unwillingness of customer to meet his commitment, मतलब कि जो कस्टमर ने बोला है वो अपना कमिटमेंट पूरा नहीं करना चाह रहा है। ठीक है दोस्तों, inability of a customer to reimburse the bank in case of invocation of guarantee और डेवलपमेंट ऑफ एलसी। ठीक है दोस्तों, तीसरा है inability of a customer to meet his commitment relating to the financial transaction with bank. ठीक है दोस्तों, एंड लास्ट है loss to the bank due to fraud. ठीक है दोस्तों, तो ये सारी ऊपर के तीनों चीज़ें दोस्तों ये तो रिस्क हैं, लेकिन loss to the bank due to fraud ये क्रेडिट रिस्क के अंदर नहीं आएगा। रिस्क है दोस्तों लेकिन क्रेडिट रिस्क नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो इसलिए इसका आंसर होगा पहले का डी। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, which of the following is an external factor affecting credit risk. इनमें से कौन सा एक्सटर्नल फैक्टर है जो क्रेडिट रिस्क को अफेक्ट करता है? ठीक है दोस्तों, तो गवर्नमेंट पॉलिसी, यस दोस्तों, ये एक्सटर्नल रिस्क है जो अफेक्ट करता है। पॉलिटिकल रिस्क, हाँ ये भी है दोस्तों। एक्सचेंज रेट फ्लक्चुएशन, ये भी है दोस्तों। इसमें से तीनों हैं जो कि क्रेडिट रिस्क को अफेक्ट करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसका आंसर हो गया डी। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है question number three, CRILC has been setup by. ये क्रिलिक है दोस्तों, ये किसके द्वारा सेटअप किया गया था? तो इसका आंसर है दोस्तों RBI, SBI, UTI, jointly LIC, SBI and ICI. तो दोस्तों जो क्रिलिक है आरबीआई ने इसका सेटअप किया था और इसका कंट्रोल आरबीआई के पास ही रहता है। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर हो गया ए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार बोल रहा है दोस्तों, provisioning coverage ratio is ratio between. जो प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो है दोस्तों ये किसके किसके बीच का रेशियो होता है? ठीक है दोस्तों, तो यह है Gross NPA to total advance, total provisioning to gross NPA, standard asset to total advance, none of the above. तो दोस्तों इसमें होता है प्रोविजनिंग कवरेज, तो total provisioning to gross NPA, इसका आंसर बी सही है। ठीक है दोस्तों, ये तीन दोनों गलत हैं, तो इसका क्वेश्चन नंबर फोर का बी सही है। ठीक है दोस्तों, प्रोविजनिंग ऊपर रहता है, नीचे ग्रॉस एनपीए। ठीक है दोस्तों, पूरे एनपीए में से कितने का प्रोविजनिंग किया गया। ठीक है दोस्तों, यही होता है प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखें। अगला क्वेश्चन है question number five, under new MSC guideline medium enterprises are. ठीक है दोस्तों, जो एमएसएमई की जो गाइडलाइंस आई थी दोस्तों अभी, तो उसमें जो मीडियम इंटरप्राइजेस हैं वो कौन से हैं। ठीक है दोस्तों, तो आपको पता है कौन कौन से हैं ये, माइक्रो, स्मॉल, मीडियम। मीडियम सबसे लास्ट में। ठीक है दोस्तों, तो पहले क्या था दोस्तों, manufacturing sector and service sector में डिसाइड था, लेकिन अब वो चेंज हो गया है। अब क्या हो गया दोस्तों, आपको इन्वेस्टमेंट एंड टर्नओवर के हिसाब से एमएसएमई का डिफिनीशन आया है। ठीक है दोस्तों, तो इसमें है दोस्तों पहला ऑप्शन विच है fifty crore investment or two fifty crore turnover, which है सिक्सटी करोड़, नहीं दोस्तों थाउजेंड करोड़ नहीं, इसका क्वेश्चन नंबर फाइव का ए सही है दोस्तों। इसका मैं पूरा आपको बता देता हूँ। वन करोड़ इन्वेस्टमेंट या फाइव करोड़ टर्नओवर, ये होता है माइक्रो। ठीक है दोस्तों, दूसरा है दस करोड़ इन्वेस्टमेंट या पचास करोड़ उसका टर्नओवर। ठीक है दोस्तों, और medium micro small medium small का होता है दोस्तों ये पचास करोड़ और टू फिफ्टी करोड़ टर्नओवर। ठीक है दोस्तों, तो ये पचास crore investment and two fifty crore turnover, तो क्वेश्चन नंबर फाइव का ए सही है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है विच क्वेश्चन नंबर छः, which one is not a standard asset. इसमें से कौन सा स्टैंडर्ड असेट नहीं है। तो स्टैंडर्ड असेट कौन कौन से होते हैं दोस्तों, स्टैंडर्ड असेट तीन होते हैं, S M A zero, S M A one and S M A two, ये थ्री नहीं होता। ठीक है दोस्तों, तो इसका कौन सा नहीं है अगर आया आंसर, तो एस एम ए थ्री नहीं है दोस्तों, जीरो है। जीरो कब होता है दोस्तों, थर्टी डेज तक, थर्टी से थर्टी वन से सिक्सटी तक S M A one and sixty one से नाइन्टी एस एम ए टू, जैसे नाइन्टी से ऊपर जाएगा दोस्तों असेट एन पी ए हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है question number seven. Question number seven बोल रहा है दोस्तों which one is not a diversion of fund, इनमें से कौन सा डाइवर्जन ऑफ फंड नहीं है। तो इसमें दिया है दोस्तों option utilization of short term working capital fund for a long term purpose. ठीक है दोस्तों, अगर शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो लॉन्ग टर्म में यूज करते हैं और उसको बैंक से कोई कंफर्मेशन नहीं है, तो ये डाइवर्जन हो गया। ठीक है दोस्तों, दूसरा डिप्लाइंग है borrowed fund to create asset other than those for which the loan was sanction, other than होता है, ठीक है दोस्तों। तो अगर जिसके लिए लोन सैंक्शन किया गया है उसके अलावा कहीं आप जो है असेट क्रिएशन कर रहे हैं दोस्तों तो भी आपका फंड डाइवर्जन हो गया। तीसरा है दोस्तों routing of fund through any bank, any other bank, यहाँ भी एनी अदर बैंक होगा दोस्तों, अदर देन लेंडर बैंक, ठीक है दोस्तों। तो जिसने लोन दिया है जिस बैंक ने, अगर उसके अलावा कहीं आप जो है अपना फंड जमा कर रहे हैं या भेज रहे हैं, निकाल रहे हैं, तो ये भी डाइवर्जन ऑफ फंड हो गया दोस्तों। तो इसमें लिखा है which one is not diversion of fund, तो क्वेश्चन नंबर डी, इसका डी ऑप्शन सही है, इसमें से कोई नहीं है, सारे डाइवर्जन ऑफ फंड है, ठीक है दोस्तों, इसका ऑप्शन डी सही है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, इसमें है दोस्तों ये कह रहा है ग्रीन इकोनॉमी इज, जो ग्रीन इकोनॉमी है वो क्या है, तो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है, सोशलिस्ट इकोनॉमी है, लेस फेयर इकोनॉमिक है, या economy which do not harm environment stroke nature, ठीक है दोस्तों। तो ग्रीन इकोनॉमी है दोस्तों जो इन्वायरमेंट और नेचर के देखते हुए डेवलप की जाती है, ठीक दोस्तों, इसी को कहते हैं ग्रीन इकोनॉमी, ये नया कंसेप्ट है सर, तो इसका ऑप्शन डी सही है, इनमें से ये तीन नहीं है, ठीक है दोस्तों। चलें क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, विच ऑफ द फॉलोइंग, ये द है दोस्तों, statement is true about inflation, inflation के लिए कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, ठीक है दोस्तों। ऑप्शन ए है rise in general level of price lead to fall in purchasing price, both A and B, तो नन ऑफ द अबव, ठीक है दोस्तों। इसमें राइज इन जनरल प्राइस भी सही है and lead to fall in purchasing price, ठीक है दोस्तों, जो परचेजिंग प्राइस है वो भी डाउन हो जाता है, तो इसका ऑप्शन सी है, दोनों बोथ ए एंड बी दोनों सही है, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा question number ten, question number ten है दोस्तों, which one is not method of measuring national income, इसमें से कौन सा नेशनल, नेशनल इनकम मापने का मेथड नहीं है, तो इसमें दिया है income method, expenditure method, product method, none of the above. तो देखें दोस्तों इसमें भी क्वेश्चन में दिया है विच वन इज नॉट, इनमें से कौन सा नहीं है, इसमें तो सारे हैं, ये भी है, ये भी है, ये भी है, तो ऊपर लिखा है नन ऑफ द अबव, मतलब क्वेश्चन नंबर डी, इनमें से सारे हैं, कोई ऐसा नहीं है जो मेजर करने का मेथड नहीं है, तीनों हैं, तो इसमें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा डी, ठीक है दोस्तों। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है दोस्तों, उसके बाद आंसर देना। कई बच्चे इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं कि नॉट लिखा है कि नहीं लिखा है, इसका मतलब क्या है, तो आराम से पढ़िए, एक बार दो बार पढ़ के तब आंसर दीजिए। पचास क्वेश्चन सही कर लेंगे दोस्तों तो क्लियर हो जाएगा। तो हमें सौ क्वेश्चन करने से कोई मेडल नहीं मिलने वाला है दोस्तों, इसलिए बड़े आराम से क्वेश्चन पढ़िए, जो समझ में आता है उसके बाद आंसर दीजिए, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, अगला है दोस्तों केस स्टडी, इसमें कुछ डाटा दी गए हैं दोस्तों और उसके आधार पे हमें आंसर देना है, ठीक है दोस्तों। इसमें दोस्तों देखें जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट तीन सौ सत्तर, income from domestic product accruing to private sector 290, net current transfer from abroad 50, net direct tax 60, net other current transfer from abroad 35, net factor income from abroad minus thirty, saving of the private private corporate sector 25, corporation tax 5। ठीक है दोस्तों, इसमें कैलकुलेट करना है प्राइवेट इनकम क्या है। ठीक है दोस्तों, तो प्राइवेट इनकम, प्राइवेट इनकम का क्या है दोस्तों, ये फार्मूला, प्राइवेट इनकम का फार्मूला है दोस्तों। हाँ तो दोस्तों इसमें जो कैलकुलेट करना है प्राइवेट इनकम, तो इसका फार्मूला है दोस्तों, प्राइवेट इनकम का फार्मूला है, देखें जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट और इनकम फ्रॉम डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ये भी आएगा दोस्तों प्राइवेट सेक्टर से जो मिला है। उसके बाद आएगा दोस्तों इनडायरेक्ट टैक्सेस आएगा दोस्तों, और उसके बाद आएगा net other current transfer from abroad. ठीक है दोस्तों, तो इन चारों को ऐड करेंगे तो कौन कौन सा, 370 और दो सौ नब्बे, नहीं तीन सौ सत्तर दोस्तों, नहीं दो सौ नब्बे, सॉरी, हाँ क्या था, एक मिनट दोस्तों, एक minute, private income, private income के लिए दोस्तों फार्मूला है इनकम फ्रॉम डोमेस्टिक प्रोडक्ट। ठीक है दोस्तों, जो डोमेस्टिक है हमारा जो अक्रू किया है प्राइवेट सेक्टर से वो, और दूसरा है दोस्तों net current from transfer from abroad, ये इसमें जोड़ दिया जाएगा दोस्तों, और नेट डायरेक्ट टैक्स ये नहीं जुड़ेगा दोस्तों इसमें। ठीक है, और उसके बाद आएगा आपका आ, ये है नेट अदर करंट ट्रांसफ़र, ये भी जुड़ेगा दोस्तों, और net factor income from abroad ये जुड़ जाएगा दोस्तों। तो ये चार आप जोड़ेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा दोस्तों दो सौ नब्बे प्लस फिफ्टी और plus thirty five plus minus thirty, तो आप जाएगा आंसर आ जाएगा दोस्तों थ्री फोर्टी फाइव। तो इसका आंसर हो गया दोस्तों बी, बी सही है इसका। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है दोस्तों कैलकुलेट पर्सनल इनकम। तो पर्सनल इनकम प्राइवेट इनकम में से आपको निकालना पड़ जाएगा कुछ दोस्तों। अब वो क्या निकालना है अब आगे देखते हैं दोस्तों। तो आपको प्राइवेट इनकम पहले से कैलकुलेट किए हैं थ्री फोर्टी फाइव, उसके बाद आपको उसमें से माइनस करना पड़ेगा टैक्स, एक तो कॉरपोरेशन टैक्स माइनस करना पड़ेगा दोस्तों, कॉरपोरेशन टैक्स माइनस करना है, saving from private corporate sector. ठीक है दोस्तों, ये saving from private corporate rate sector ये भी माइनस करना पड़ेगा दोस्तों। तो हमने वो निकाला था थ्री फोर्टी फाइव और उसमें से पच्चीस पाँच तीस ये माइनस कर देंगे, तो आंसर आ जाएगा दोस्तों आपका थ्री वन फाइव। तो इसका आंसर सी सही है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, calculate GNP at factor price, at market price. ठीक है दोस्तों, तो जीएनपी निकालना है। जीएनपी एट मार्केट प्राइस होता है दोस्तों जीएनपी एट फैक्टर कॉस्ट। ठीक है दोस्तों, जीएनपी एट फैक्टर कॉस्ट होगा, उसके बाद उसमें दोस्तों आ जाएगा आपका इनडायरेक्ट टैक्सेस जोड़े जाएंगे और जो नेट फैक्टर इनकम घटाए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, इसका फार्मूला है जीएनपी का, एक मिनट मैं लिखता हूँ दोस्तों। जीएनपी एट मार्केट प्राइस का, मार्केट प्राइस का क्या होता है दोस्तों, फैक्टर कॉस्ट रहेगा और प्लस इनडायरेक्ट टैक्सेस और माइनस सब्सिडी होता है दोस्तों। तो यही है 370 प्लस सिक्सटी, सिक्सटी और इधर माइनस थर्टी कर देंगे तो आ जाएगा दोस्तों 370 और 30 मतलब 400। इसका आंसर डी सही है। ठीक है दोस्तों, तो जीएनपी आपका कैलकुलेट हो गया। इसमें बस याद रखिए दोस्तों, मार्केट प्राइस पूछ रहा है तो फैक्टर कास्ट में जोड़ना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है question number 14, GDP by expenditure method can be calculated. जो एक्सपेंडिचर मेथड से जीडीपी था कैसे कैलकुलेट किया जाएगा? तो दोस्तों इसके लिए हमने आपको एक ट्रिक बताया था, GDP equal to GIC, GIC inter college होता है ना दोस्तों, उसका उल्टा कर दो, CIG plus X minus M, export minus import. ठीक है दोस्तों, ये आपका क्वेश्चन नंबर 14 का ए सही है और ये, ये सारे गलत हैं दोस्तों। ठीक है, तो बस यही याद रखिए, जीआईसी को उल्टा लिखना है, CIG plus X minus M. ठीक है दोस्तों, ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 14। अब हम लोग देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 है दोस्तों, what is effective rate of interest if interest rate is 8% compounded annually. ठीक है दोस्तों, ये देखें कंपाउंडेड एनुअली हो रहा है दोस्तों, तो जो इंटरेस्ट रेट यहाँ है वहीं पे लगेगा दोस्तों। ठीक है, अगर हाफ ईयरली या क्वार्टरली होता तब वो चेंज हो जाता। उसको चेंज करने क्या है दोस्तों, वन प्लस आर जो भी है पावर एन, एन मतलब कितनी बार कंपाउंड हो रहा है, तो ये तो एनुअली कोई भी कंपाउंडिंग नहीं हो रहा, तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वही रहेगा। तो इसका आंसर 15 ए सही है। ठीक है दोस्तों, question number 16, question number 16 है दोस्तों, mister A calculated the NPV of his project minus two five, ठीक है, पॉइंट टू फाइव। ठीक है दोस्तों, minus point two five, what it means. ठीक है दोस्तों, ये नेगेटिव है पहली बात तो, तो इसका नेगेटिव है तो क्या हो सकता है, इसका मतलब क्या, project will not earn any profit. ठीक है दोस्तों, सही बोल रहा है, दिस इज ए प्रोजेक्ट, ये भी सही बोल रहे हैं, प्रोजेक्ट इज नॉट वाइबल. ठीक है दोस्तों, ये भी सही है। इसमें से जो ये माइनस में है इसलिए इसकी मीनिंग हुआ, इसमें से सारे सही है दोस्तों, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। ठीक है दोस्तों, तो ऑल ऑफ द एबव। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है। ठीक है दोस्तों, इतने क्वेश्चन थे और इनमें से कुछ ना कुछ आप लोगों को फ़ायदा ज़रूर मिलेगा एग्जाम में। इसी के साथ दोस्तों best of luck, best of luck for your examination. Thank you दोस्तों, thank you for watching this video.